Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज जो portfolio Review आया है ये हमारा एक बहुत पुराना सब्सक्राइबर है जो कि गोकुल जी है। जबकि जब से हमारा यूट्यूब चैनल स्टार्ट हुआ है मैं हर एक डेली वीडियो में इनका कमेंट्स देखता हूँ। ये इनका नाम तो मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे मालूम है गोकुल जी का हमेशा कमेंट्स आता रहता है। ऐसे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर पुराना है जो कि उनका कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है। उन्हीं का portfolio आया है, आज उनका portfolio देखेंगे जो कि 81,000 का इन्वेस्टमेंट है। उनका करंट वैल्यू अभी चल रहा है 1,10,000 का। अभी 28% का मतलब सॉरी 28,000 का प्रॉफिट है, मतलब बहुत अच्छा शानदार प्रॉफिट है। प्रॉफिट परसेंटेज 35% का प्रॉफिट इनका portfolio है, बहुत बेहतरीन मतलब प्रॉफिट मिला है जो कि शॉर्ट टर्म में है। इनका इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट जो स्टार्ट हुआ है पिछला नवंबर से स्टार्ट हुआ है, मतलब अभी एक, एक कितना मतलब टेन मंथ्स हुआ है। टेन मंथ्स में थर्टी फाइव परसेंटेज का टोटल portfolio में गेन मिला है जो कि बहुत बेहतरीन गेन माना जाएगा इसको। लेकिन देखेंगे portfolio में कौन सा कौन सा स्टॉक रखेंगे, उसी हिसाब रखे हैं, उसी हिसाब से बात करेंगे, ठीक है। ऐसे काफ़ी सारा सब्सक्राइबर है, उनका नाम मेरे को भी याद हो गया है, जैसे कि गोकिल, गोकुल जी है और एक मोहम्मद कासिफ जी है। ये मतलब उनका नाम सब मेरा, मेरे को याद हो गया है। तो इनका portfolio देखा था, मैंने कहा नहीं तुरंत इनका portfolio अभी Review करके भेजेंगे। अभिषेक राज जी हुआ, इनका सब नाम बहुत सारे नाम है और एक डेवलपर भाई है। हम्म, तो अभी चलिए इनका पहले portfolio देखते हैं, उसके बाद में फिर हम देख, मतलब इनका portfolio में कैसे क्या मॉडिफिकेशन करना चाहिए, कौन सा स्टॉक को रखना चाहिए, कौन से स्टॉक को इनको सेल कर देना चाहिए, उस चीज़ के बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। अभी देखिए ये दोनों वीडियो अभी पोस्ट हो चुका है, अभी आप जाके देख सकते हैं। और एक फ्रेंड्स मैं आपको पर्सनली एक चीज़ बोलना चाह रहा हूँ कि जो भी मेरा सब्सक्राइबर भाई हैं, मैं दूसरे के बारे में नहीं बोलना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं अपना जो भी सब्सक्राइबर हैं अपना चैनल पे, जो रेगुलर व्यूअर है, मैं आप दोनों सबको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा ये वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है। इस वीडियो देखेंगे ना, मैं क्यों आपको बार बार बोल रहा हूँ, आपके portfolio में गलत स्टॉक नहीं होना चाहिए। आपका portfolio में अगर गलत स्टॉक हो के रह जाता है ना, मुझे बहुत दुख होता है, क्योंकि इतना मेहनत करने के बाद में, आपको समझाने के बाद में अगर आप अगर कोई गलत स्टॉक में फंस जाते हैं तो उस, मतलब ये फिर मेहनत करने का कोई मतलब फा-, मतलब, आ, उसका कुछ रिजल्ट नहीं मिल रहा है। मेरा कहने का मतलब वही है, आप ये वीडियो को जरूर देखिए, एक बार नहीं, दो बार नहीं, पांच बार देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि स्क्रीनर डॉट इन कैसे यूज करते हैं, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम कैसे यूज करते हैं, सारे आप, सारे आप टूल्स भी यूज करना सीख जाएंगे, और कैसे क्या हम जज करते हैं, कहाँ पे चार्ट पैटर्न में, उसके बारे में भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद में आप क्या है ना, फिर आपका नॉलेज बढ़ जाएगा, आप अपने आप भी खुद का एनालिसिस कर सकते हैं। मैं कुछ एक स्टॉक के बारे में बताता हूँ, आप खुद एक चेक करके बता सकते हैं कि मैं जो स्टॉक बता रहा हूँ सही बता रहा हूँ कि गलत बता रहा हूँ, ठीक है। आप फिर इमीडिएटली कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो अभी चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारा सब्सक्राइबर हैं, अगर इस चैनल पे जुड़े हुए हैं, मैं आप सबको बोलना चाहूँगा, सब मेल करने के कोई मतलब जो स्विंग ट्रेडर है ना, तो मतलब हमारा चैनल पर स्पेशली स्विंग ट्रेडर के लिए है। अगर आप स्विंग ट्रेडर है तो आपको अपना portfolio share करने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम तो swingtrade तो लेते हैं, उसी हिसाब से हम फिर स्टॉक को अपना टारगेट आएगा सेल कर देंगे। तो अभी टेम्पोररी के लिए five percent, ten percent, twenty percent जो नेगेटिव होता है, आपको portfolio सेंड करने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतना सारा portfolio का रिव्यू अभी आ रहा है, तो हर एक के portfolio देख के फिर करने के लिए थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है, क्योंकि swingtrade वाले के लिए हमारा portfolio दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो हमारा सब्सक्राइबर है लेकिन उनका एक portfolio लॉन्ग टर्म का है, तो वही, अ, लोग भेजिए, ठीक है। बाकी सबको कोई किसी को भेजने की ज़रूरत नहीं है। जो एक्चुअल लॉन्ग टर्म के लिए बनाए हुए एक portfolio सेपरेट, तो वही portfolio आप share कीजिए अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो, वैसे नहीं तो भेजने की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। उनका जो portfolio का जो मेल था मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया हूँ। तो उन्होंने बोला हुआ है कि उन्होंने portfolio Review के लिए भेजे हुए हैं गोकुल जी ने, और उनका portfolio में क्या-क्या स्टॉक है वो देख लीजिए। यहाँ पे जे एस डब्ल्यू है, उन्होंने लिया हुआ है 338 का प्राइस में 49 स्टॉक लिए हुए हैं, 16,000 का बाइंग प्राइस है। और यहाँ पे जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 645 का, इनको एक अच्छा सा प्रॉफिट हो रहा है। जहाँ पे इन्वेस्टमेंट इनका है 31,000 का और वहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है 15,000 का, मतलब 50% का यहाँ पे प्रॉफिट उनको हो रहा है। तो ठीक है, अभी होल्ड कीजिए, ठीक है। जहाँ पे रेजिस्टेंस आएगा उस टाइम पे आप, अ, निकल जाइए, क्योंकि स्टॉक में बहुत ज़्यादा मतलब भाग चुका है स्टॉक, ठीक है। मेटालिक सेक्टर है, थोड़ा सा अपना portfolio को थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करके आप चल सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप थोड़ा सा खुद भी देख लीजिए, आप जिस बेस पे लिए हैं उस बेस पे भी थोड़ा सा रिसर्च कर सकते हैं। मेरे हिसाब से थोड़ा portfolio में थोड़ा सा ज़्यादा कुछ आपका वेटेज इस प-, प-, स्टॉक में है, क्योंकि आपका portfolio टोटल 1,10,000 का अभी हो चुका है करंट पे, लेकिन इसी में आपका ऑलरेडी मतलब 45% का अलॉटमेंट है। तो इस हिसाब से portfolio को जरूर डाइवर्सिफिकेशन कर दीजिए गोकुल जी, ठीक है। पर्सनली मैं आपको बोलता हूँ, तो इसमें थोड़ा सा आप प्रॉफिट बुकिंग करके और कौन सा स्टॉक में ऐड करना चाहिए मैं आपको बताऊंगा। अभी मैरिको आपने लिया हुआ है, बहुत अच्छा प्राइस में आपने लिया हुआ है, 369 का प्राइस में आपने लिया हुआ है, अभी 569 चल रहा है, जो कि आपको प्रॉफिट में है, बहुत अच्छा है। लेकिन आपका स्टॉक में वेटेज थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा आपको, क्योंकि वेटेज बहुत कम है, जो कि बहुत अच्छा स्टॉक है। मैरिको का अगर हम देखेंगे आर ओ सी 44 का आर ओ सी है, डेट फ्री कंपनी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री है, थोड़ा सा डेट है लेकिन ऑलमोस्ट डेट फ्री है। तो यहाँ पे एक मैरिको ने एक बहुत अच्छा रिटर्न भी दिया है। अगर हम जाके देखते हैं यहाँ पे कुछ 23% का तो रिटर्न दिया ही होगा मारुति, सॉरी मैरिको।
बहुत अच्छा रिटर्न दिया है लॉन्ग टर्म में। अगर हम जाके देखते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ ट्वेंटी थ्री परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है, बहुत अच्छा स्टॉक है, आपका portfolio में बहुत बढ़िया स्टॉक है, ठीक है। आप इसको होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ जाएगा, जिस टाइम पे हम ये स्टॉक को हमेशा रिव्यू करते हैं उसी टाइम पे आप बाय एंड डिप्स का स्ट्रैटेजी अप्लाई कर सकते हैं, उसी टाइम पे बाय करके चल सकते हैं। देखिए 200 डे मूविंग एवरेज में ना सारे Blue chip stock रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। अगर जितना भी बुलिश स्टॉक हो फिर भी 100 डे का मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट करेगा ही, ठीक है। तो लेकिन उसके लिए आपको अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मुझे मालूम है आप हमेशा हमारा वीडियो देखते हैं, तो उस टाइम पे मैं आपको बता दूंगा कि कौन सा स्टॉक कब बाय करना है, ठीक है। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे ये जो है बजाज इलेक्ट्रिकल आपने लिया हुआ है, यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट में है, लेकिन ये स्टॉक में आप बने रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन आरओसी थोड़ा सा कम है, return, return on capital employed जो है इसका 12 है और डेट थोड़ा सा है, लेकिन कंपनी ने सी ए जी आर अच्छा रिटर्न दिया है, 10 साल में 24% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। इस स्टॉक का आप बिल्कुल रख सकते हैं अपना portfolio में, कोई प्रॉब्लम नहीं। इमामी में आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, मैं आपको यही एक राय देना चाहूँगा, आप इमामी से स्टॉक को सेल करके आप इसमें ऐड कर सकते हैं, जब अपना मतलब करेक्शन पे मिल रहा होगा, मैरिको में है, आप ऐड करके चल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इमामी स्टॉक से बहुत अच्छा रिटर्न देता है, मतलब, अ, मैरिको, ठीक है। अगर इमामी में हम देखते हैं, इमामी में रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड भी कम है और 28 का रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड है, और यहाँ पे अगर सी ए जी आर रिटर्न हम देखेंगे, इमामी में थोड़ा सा सी ए जी आर रिटर्न भी कम मिलता है। अगर हम जाके इमामी अभी अगर चेक करते हैं, देखिए इमामी में कुछ 15% का सी ए जी आर रिटर्न मिला है 10 साल में, तो इस हिसाब से आप थोड़ा सा मैरिको का अपना portfolio में बढ़ा सकते हैं, ठीक है। मैरिको बहुत अच्छा स्टॉक है, जो कि हमेशा हर एक साल में उसका ग्रोथ भी, मतलब सेल्स में भी बहुत अच्छा ग्रोथ आता है और यहाँ पे प्रॉफिट में भी बहुत अच्छा ग्रोथ हो रहा है। तो इसीलिए आप मैरिको में थोड़ा वेटेज बढ़ा दीजिए और यहाँ से आप एग्जिस्ट कर लीजिए अपना, जब प्रॉफिट में आएंगे उसके बाद में। अभी तो प्रॉफिट में है ही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी बर्गर किंग आपने लिया हुआ है अभी, तो ठीक है, आप इसको होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी वोडाफोन आपने लिया हुआ है, मैं आपको गोकुल जी आपको यही बोलना चाहूँगा, वोडाफोन थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, क्योंकि प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अभी तक नहीं है। आप ऐसा स्टॉक में आप शायद मुझे लगता है आपको अवॉइड करना चाहिए गोकुल जी, ठीक है, आप अवॉइड कर सकते हैं। आपने मैसेज वेक्टर लिए हुए हैं, बहुत बेहतरीन स्टॉक आपने लिया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर और 5% का फॉल होता है तो आप बाय एंड डिप्स का स्ट्रैटेजी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ठीक है, क-, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। टेन नाइन थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट आपका है। I R F C आपने I P O में लिया हुआ है, बहुत अच्छा स्टॉक है, आप होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपने लिया हुआ है वेल्सपन कॉरपोरेशन, तो ठीक है, ये स्टॉक आपने लिया हुआ है, लेकिन इन्वेस्टमेंट अमाउंट कुछ कम है, ठीक है, होल्ड कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे आपने दौलत लिया हुआ है, एक MultiBagger स्टॉक आपने द-, दौलत लिया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है दौलत में, आपने 59 का प्राइस में लिया हुआ है। अभी उसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 91, जबकि यहाँ पे बहुत अच्छा रिटर्न आपको मिल रहा है, एक थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। सॉरी, सॉरी 35 नहीं है, फिफ्टी परसेंट तक आपको रिटर्न मिल रहा है यहाँ पे स्टॉक में। बहुत अच्छा स्टॉक है, MultiBagger स्टॉक है, आप बिंदास होल्ड कीजिए, क्योंकि कल हमने इसका वीडियो भी पोस्ट किया है। इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है सिक्सटी का है और debt almost debt free company है, कुछ डेट पॉइंट थ्री का लगभग है। और इसने सी ए जी आर तो अच्छा रिटर्न दिया है, क्योंकि कल हम वीडियो बनाए थे, इसमें पोस्ट किए थे, कुछ टेन ईयर्स में कुछ फोर्टी फाइव परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। बहुत MultiBagger स्टॉक है, इसका अभी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा बढ़ रहा है, मतलब ये माइक्रो कैप से अभी स्मॉल कैप में आ चुका है, तो स्टॉक को बिंदास होल्ड कीजिए, बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा। आपने दावत लिया हुआ है तो ये स्टॉक को, ये स्टॉक को मैंने ट्रैक नहीं किया हूँ, ये स्टॉक में क्या करना चाहिए वो मैं चेक करके बताऊंगा, लेकिन फिर भी ठीक है, अगर लिए हैं तो प्रॉफिट में है, अगर चाहे तो प्रॉफिट में से प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। एस बी आई बैंक आपने लिए हुए हैं, मैं आपको पर्सनली राय दूंगा कि ये एग्जिस्ट, एग्जिस्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये हमारे पास में जब मार्केट लीडर एच डी एफ सी है तो एस बी आई में पी एस यू स्टॉक में हमें रहने का कोई मतलब, मतलब नहीं है, क्योंकि ये एक काफ़ी दिनों से कंसोलिडेशन हो जाता है, फिर प्रॉब्लम होता है क्योंकि पूरा गवर्नमेंट के हाथ में है, तो इसलिए आप इसको अवॉइड कीजिए। आप अपना उस स्टॉक को सेल करके आप एच डी एफ सी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जोमेटो में आपने लिया हुआ है, बहुत अच्छा स्टॉक है, आप होल्ड करके चल सकते हैं, ठीक है, ग्रोइंग बिजनेस है। अगर हम अभी हम देखते हैं आपका स्टॉक, आपका portfolio में कौन सा कौन सा स्टॉक मिसिंग है, मैं आपको बताता हूँ। ये स्टॉक को आप नोट करके अपना वॉच लिस्ट में रखिए। जब टू हंड्रेड, सॉरी, जब आपको टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में ये स्टॉक ट्रेड होगा, उस टाइम पे वीडियो अपना चैनल पे हम पोस्ट करेंगे, उसी टाइम पे आप बाय करके चल सकते हैं। अभी बाय मत कीजिए, क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने H D F C M C का बोला था, अगर आप बाय किए होते तो ठीक होता, लेकिन अभी ठीक है, अभी थोड़ा सा होल्ड कीजिए, अभी बाय मत कीजिए। पीडीलाइट को आप अपना portfolio में रख सकते हैं, लेकिन अभी तो बहुत बुलिश है, अभी तो एवरेज नहीं कर सकते हैं, अभी तो बाय भी नहीं कर सकते हैं, तो अभी थोड़ा सा रुकिए। पीडीलाइट अपना वॉच लिस्ट में रखिए, मैं बता दूंगा आपको कब लेना है। तो डी मार्ट भी अपना वॉच लिस्ट में रखिए, ट्रेंड भी अपना वॉच लिस्ट में रखिए, I R C T भी अपना वॉच लिस्ट में रख लीजिए, और डिक्सन टेक्नोलॉजी नहीं तो इंडिया मार्ट, नहीं तो आफेल इंडिया, नहीं तो नौकरी डॉट कॉम, इनमें से कोई भी स्टॉक आप ले सकते हैं अपना portfolio में जो कि डिजिटल में है। तो आप आफेल, आफेल इंडिया का ले सकते थे, आज तो फाइव परसेंट का जंप हुआ है वहाँ पे, फिर भी आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप थोड़ा सा रुकिए, मैं आपको बता दूंगा कब लेना है इसी चैनल पे, क्योंकि हमने वीडियो भी वन मंथ पहले पोस्ट किया था आफेल इंडिया का और इंडिया मार्ट का। अभी आप लेकिन बाय करके नहीं चल सकते, अभी थोड़ा सा रुकिए, कुछ अगर सिग्नल मिलता है डिक्सन टेक्नोलॉजी में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इस चैनल पे। अभी bajaj finance ले सकते हैं, मुथूट फाइनेंस ले सकते हैं, sbi card ले सकते हैं, लेकिन अभी लेने का कभी अभी बा-, अभी bajaj finance नहीं ले सकते हैं, मुथूट फाइनेंस ले, ले सकते हैं, लेकिन sbi card कुछ दिन के बाद में मैं आपको वीडियो पोस्ट करके ज़रूर बताऊंगा जब उसके बाइंग रेंज पे आ जाएगा। H D F C M C two hundred moving average के पास में आ चुका था, अभी चल चुका है, अभी कंसोलिडेशन जोन में है। H D F C M C कब लेंगे मैं बताता हूँ। H D F C M C H D F C M C बहुत बेहतरीन स्टॉक है, आप इसको अपना portfolio में रखिए, हंड्रेड एक्स रिटर्न दे सकता है। आप इसको, आप जो भी मतलब मुझे लगता है ये शायद आपका long term portfolio है, तो आप ये स्टॉक को आप बिल्कुल नज़र बना के रखिए। यहाँ पे अगर सपोर्ट के पास में आता है तो उस टाइम पे बाय कर लीजिए, क्योंकि 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ सकता है कि नहीं ये तो हम बोल नहीं सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी निकल चुका है। तो आप इकतीस सौ का प्राइस का इंतजार कीजिए। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, अभी वो सपोर्ट बन सकता है। यहाँ पे एक क्वांटिटी ले सकते हैं, एक दो क्वांटिटी, और उसके बाद में 200 डे मूविंग एवरेज के पास में जब आएगा फिर और एक दो क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हैं H D F C M C में। उसके बाद में फिर T C S, T C S तो अभी बहुत बुलिश है, टी सी एस अभी ऐड नहीं कर सकते हैं, लेकिन टी सी एस में जैसे है जहाँ पे थोड़ा सा सिग्नल मिलेगा मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, उस टाइम पे आप ऐड करके चल सकते हैं। अभी तो टी सी एस में आप ऐड नहीं कर सकते हैं। इन्फोसिस भी ले सकते थे, इन्फोसिस, लेकिन अभी तो नहीं ले सकते हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत बड़ा एक stock two hundred day moving average के हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज को भी रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है। तो अभी आप रुका रहिए क्योंकि ये Blue chip stocks है, बिल्कुल फॉल आएगा, ठीक है, सेक्टर रोटेशन होगा, बिल्कुल फॉल आएगा, आप बिंदास हो, जब आएगा तब मैं बता दूंगा। लेकिन ये जो है ना, आप हर एक महीने में एक एक स्टॉक जहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आएगा वही स्टॉक को उठाएंगे। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एवरी मंथ ये सारे स्टॉक में एस I P करना है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। मैं आपको जैसे बताते चलूँगा उस हिसाब से लेते चलिए। और आपका दो portfolio रखिए, एक लॉन्ग टर्म के लिए अलग से रखिए और एक swingtrade के लिए अलग से रखिए, ठीक है। जैसे कि हमने अभी वीडियो में काफ़ी बार बात की है, ठीक है, उस हिसाब से हमारा swingtrade से एक अच्छा सा प्रॉफिट भी होता रहेगा और यहाँ पे लॉन्ग टर्म का भी portfolio ग्रो होते रहेगा, ठीक है गोकुल जी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल में नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर किसी का long term portfolio है, अगर आपको, आप हमारा सब्सक्राइबर है तो अगर long term portfolio है तो ज़रूर भेजिए, नहीं तो swingtrade का portfolio भेजने का कोई मीनिंग नहीं है, क्योंकि हमारा प्रॉफिट तो आ ही जाएगा कुछ दिन में, क्योंकि हमने सिक्स मंथ्स के लिए जो स्टॉक लिया है उसका प्रॉफिट आ ही जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है, वीडियो देख लीजिए। वीडियो देख के आपका portfolio में कौन सा स्टॉक अभी लेना है तो उसी हिसाब से अपना खुद का एनालिसिस करके ले सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।